आज हम डिस्कस करेंगे डॉग ब्रीडिंग के बारे में। यह कितना प्रैक्टिकल है, क्या हमें डॉग ब्रीडिंग के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए और वो कौन से लोग हैं जो डॉग ब्रीडिंग में इन्वेस्ट करें। हाय, मेरा नाम है परवेज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे डॉग ब्रीडिंग के बारे में, ये कितना प्रैक्टिकल है और किन लोगों को इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। हम अपने इस चैनल में डॉग और डॉग से रिलेटेड टॉपिक्स लाते हैं। आप हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट जरूर कीजिए ताकि हम इसे और भी आपके लिए बेहतर बना सकें। अक्सर लोग डॉग ब्रीडिंग में इसलिए आते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि डॉग ब्रीडिंग बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस है। अक्सर हम देखते हैं कि हमारे गलियों के अंदर फीमेल पपीज़ देती है और बहुत सारे पपीज़ यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं। हमें ऐसा लगता है कि पपी ब्रीडिंग बहुत ही आसान है। न्यूज़पेपर्स में और मैगजीन्स में कभी-कभी किसी पर्टिकुलर ब्रीड के बारे में छपता है कि इस ब्रीड के पपीज़ काफ़ी महंगे जा रहे हैं, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख। यह बातें भी इसके अंदर इनकरेजमेंट देती हैं। कुछ लोगों को डॉग शोज़ का शौक़ होता है, डॉग को एग्जिबिट करने का शौक़ होता है। ये एक अलग फील्ड है, इसके लिए भी कुछ लोग सेलेक्टिव ब्रीडिंग करते हैं। कुछ लोग डॉग कैनल्स रन करते हैं जिसके अंदर वह बोर्डिंग करते हैं। ये एक अलग टाइप का बिजनेस है। हम अपने घर के अंदर एक या दो कंपेनियन dogs रखते हैं जो हमारे साथ अच्छा टाइम बिताते हैं, हम उन्हें प्यार करते हैं और हम उनकी केयर करते हैं। ये एक अलग तरह का फील्ड है जिसके अंदर हम डॉग की ब्रीडिंग तो नहीं करते, हाँ डॉग की केयर ज़रूर करते हैं। अगर हम dog breeding as a business लेते हैं तो ये बिल्कुल अलग है। अक्सर मैंने ऐसा देखा है कि डॉग कैनल स्टार्ट होते हैं और कुछ ही सालों में dogs के अंदर कोई दिक्कत आ जाती है, जैसे कोई बीमारी या फिर कोई ऐसी दिक्कत जिसके अंदर ब्रीडिंग करना मुश्किल हो जाता है, तो डॉग कैनल्स धीरे-धीरे बंद हो जाते हैं। मैं आपको कहना चाहता हूँ कि dogs के साथ में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं और ये दिक्कतें डॉग ब्रीडिंग को मुश्किल बना देती हैं। आपको डॉग की परेशानियाँ, बीमारियों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। मेरी ये सोच है कि जो लोग डॉग से प्यार करते हैं, डॉग ब्रीडिंग उन्हीं को करनी चाहिए। सिर्फ पैसे के लिए डॉग ब्रीडिंग मैंने देखा है कि कामयाब नहीं होती। मैंने अपना पहला डॉग 1998 में लिया था। वह एक जर्मन शेफर्ड था और मैंने उसे कंपेनियन डॉग की तरह ही घर में रखा, जो मेरे साथ में 9 साल तक रहा। डॉग रखने से पहले मैंने डॉग के बारे में स्टडी भी की थी, लेकिन जब डॉग आया तो उसकी प्रैक्टिकल दिक्कतें सामने आने लगी। मैंने उनके बारे में स्टडी किया और उनको ठीक भी किया। ग्रेजुअली धीरे धीरे नॉलेज बढ़ने लगी और एक ऐसा टाइम आया कि मुझे लगा कि हाँ, अब मैं इतना केपेबल हूँ कि मैं डॉग ब्रीडिंग कर सकता हूँ। लेकिन मैंने डॉग ब्रीडिंग क्यों स्टार्ट की, उसकी एक वजह थी।
कई साल इस डॉग ब्रीडिंग सर्कल में रहने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इस डॉग ब्रीडिंग सर्कल में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रिस्पॉन्सिबल ब्रीडिंग नहीं करते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है और वह इस गेम के अंदर गेम को ख़राब कर रहे हैं। इसलिए मुझे लगा कि हाँ, मुझे इस गेम के अंदर आना चाहिए और कम से कम ऐसे लोगों को इंकरेजमेंट ना मिले जो सिर्फ पैसे के लिए बिजनेस कर रहे हैं। पिछले 22 साल में मैंने बहुत सारे कैनल बनते और बिगड़ते हुए देखे हैं। बहुत सारे लोग बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करते हैं, डॉग ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन क्यों? क्योंकि वह इमोशनली डॉग के साथ अटैच नहीं होते तो यह बिजनेस उन्हें प्रॉफिटेबल नहीं लगता। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या डॉग बिजनेस प्रॉफिटेबल बिजनेस है तो मैं बोलूँगा नहीं और हाँ भी। नहीं इसलिए कि ये शॉर्ट टाइम बिजनेस नहीं है, आपको इसके अंदर कम से कम 10 से 15 साल लगाने होंगे। हाँ इसलिए कि अगर आप इसमें टाइम इन्वेस्ट करते हैं, अपने एफर्ट इन्वेस्ट करते हैं तो ये लॉन्ग रन में ज़रूर पे करता है। जो लोग डॉग बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं मैं उनको ये बता दूं कि कम से कम आप इसमें 15 से 20 साल सोच के आएँ, तभी आप ये कह सकते हैं कि ये प्रॉफिटेबल बिजनेस है। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जिन्होंने पाँच और छः बिचेस खरीदी और उनको एक भी लीटर नहीं मिला और उन्होंने अपना कैनल बंद कर दिया। और मैंने ऐसे भी डॉग ओनर्स देखे हैं जिन्होंने सिर्फ एक फीमेल खरीदी, पहले ही लीटर में उन्हें बहुत अच्छा फ़ायदा हुआ, बहुत ओवरवेलमिंग फ़ायदा हुआ। उसके बाद उन्होंने पाँच छः बिचेस और रोक ली और उनके बाद उनकी ब्रीडिंग नहीं हुई। ब्रीडिंग हो जाने के बावजूद उसके बाद पपीज़ का केयर करना भी बहुत बड़ा फैक्टर है। बहुत सारे लोग पपीज़ की केयर नहीं कर पाते और वो अपने पपीज़ नहीं बचा पाते। पपीज़ बच जाए तो उसके बाद में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है उनको सेल करने की, उनको मार्केट करने की। क्योंकि आप इस बिज़नेस में नए होते हैं तो आपको अपनी चीज़ों को सेल ऑफ करने के लिए दिक्कत आती है। न्यू ओनर्स पपीज़ उन्हीं लोगों से खरीदना चाहते हैं जो ऑलरेडी इस फील्ड में स्टैब्लिश्ड है और जो अपने आप को प्रूव कर चुके हैं। न्यू ओनर्स को सही रेट नहीं मिल पाते और जो सोच के वो इस बिज़नेस में आए होते हैं, यानी पैसा, वो उनको नहीं मिलता। जो उनके ख्वाब होते हैं वो टूट जाते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि उनके साथ छल हुआ है और उन्हें ऐसा लगता है कि जो पैसे उन्होंने पे किए थे वह गलत थे। जब आप इस बिज़नेस में न्यू होते हैं तो आप डायरेक्ट सेल नहीं कर पाते, आपको किसी ब्रोकर, पेट शॉप ओनर या किसी डॉक्टर का सहारा लेना पड़ता है, तो आपका प्रॉफिट शेयर हो जाता है। आपको अपने पपीज़ का सही प्राइस नहीं मिलता, आप डिस्करेज हो जाते हैं, आपको ऐसा लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत है और पैसे कम है और ये बहुत ही फ्रेजाइल बिजनेस है, क्योंकि पपीज़ का प्राइस कभी भी अप एंड डाउन हो सकता है।
क्योंकि फीमेल साल में दो बार हीट पे आती हैं, दिवाली और होली के आसपास तो उस टाइम ज़्यादातर फीमेल एक साथ हीट पे आती हैं और लीटर्स भी एक साथ ही आते हैं। इसीलिए मार्केट के अंदर पपीज़ की कभी-कभी भरमार हो जाती है, इसकी वजह से भी पपी प्राइस डाउन हो जाता है, क्योंकि पपीज़ को हमें एक से तीन महीने के बीचों बीच सेल करना होता है, वरना लोग बड़े पपीज़ नहीं लेते। इसीलिए इसका प्रेशर ब्रीडर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा होता है और उन्हें अपने प्राइस के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। अगर आप शौकिया ब्रीडिंग करते हैं और आपके पास में अप, अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए दूसरे भी सोर्सेज हैं अर्न करने के लिए, तो आपके ऊपर इतना प्रेशर नहीं पड़ता और आप अपनी ब्रीडिंग अपने ढंग से कर सकते हैं। इस बिज़नेस के अंदर वही लोग कामयाब हैं जिनके पास में एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम है, जो सिर्फ डॉग ब्रीडिंग के ऊपर काम करते हैं, वह अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे काम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये एक कंटिन्यूअस अर्निंग बिजनेस नहीं है। अगर आप इस बिज़नेस के बारे में और भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ में आपको सही सलाह ज़रूर दूंगा। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि हम अपने चैनल को आपके लिए और भी।